आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ video editing animation and vlogging hand on exercise 3 का सोल्यूशन। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ कि देखो प्रीवियस जो हमारी दो एक्सरसाइज थी जिनका सोल्यूशन मैंने आपको कंटेम्प्ट करवाया था उसमें मुझे भी टेन मार्क्स मिले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को भी टेन मार्क्स मिले होंगे अगर आपने मेरे ट्यूटोरियल्स को फॉलो अप किया था। तो आज हम अपनी तीसरी एक्सरसाइज को डिस्कस करते हैं, जिसके लिए मैं सबसे पहले बता दूं कि आपके पास एक गूगल ड्राइव का लिंक दिया गया है जिसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से ऑटम वुड से रिलेटेड एक अदद वीडियो दी गई है। आपने हमेशा की तरह क्या करना है, इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करना है। तो एक्सरसाइज के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमें कहा गया है कि आपने डाउनलोड करना है पहले टास्क में जो आपको वीडियो दी गई है और यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट जो है वो आपने पुट आउट करना है। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड्स के अंदर इसको डाउनलोड कर कर एक्सट्रैक्ट कर कर रखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसका स्क्रीनशॉट लूँगी और इसको सबमिट कराऊंगी अपनी एम एस वर्ड की फाइल में टास्क नंबर वन में। आपने भी सेम इसी तरीके से इस प्रोसेस को कंडेम्प्ट करना है। बहुत आसान सी एक्सरसाइज है इस बार video editing की, बट मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊंगी एक्सरसाइज करते हुए तो आपको रियलाइजेशन होगी कि जब भी आप किसी का ट्यूटोरियल देखते हैं तो आपको क्या करना चाहिए। एनीवेज तीन टास्क हैं, बेसिकली एक ही टास्क है, उसको तीन पोर्शंस में डिवाइड किया गया है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। दूसरे पार्ट में कहता है कि import the video into the Adobe Premiere Pro and place it on the timeline for the editing. ये वही बेसिक स्टेप है जो कि हम हर अपने वीडियो के अंदर जो है यहाँ पे परफॉर्म आउट करते हैं। तो हम क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, यहाँ से इम्पोर्ट में आएंगे। इम्पोर्ट में आने के बाद मेरे पास डाउनलोड के अंदर जो है ये अवेलेबल है, यहाँ से इसको कंटेम्प्ट करेंगे एंड कंटेम्प्ट करने के बाद जो है इसको अपने टाइमलाइन के ऊपर ड्रैग करेंगे। अच्छा, मेरा जो कंप्यूटर है थोड़ा सा स्लो डाउन हो गया है क्योंकि जो है यहाँ पर शायद ऑलरेडी मेरे पास जो है वो आ, आ, यहाँ पर आ, जो है वो क्रोम भी चल रहा है, साथ में प्रीमियर भी चल रहा है। तो आपको पता है कि जब दोनों चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं तो जो है वो यहाँ पर आ, हमारे पास क्या करती हैं, चीज़ों जो है वो डिफरेंट यहाँ पर प्रोवाइड आउट होने लग जाती हैं। तो अच्छा, मैं यहाँ पर देख लेती हूँ कि अगर मुझे रिसेंट फाइल में मिल जाएगी ना क्लिप, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी है तो हाँ देखो ये रिसेंट फाइल से डाउनलोड हो गई, आपने वहाँ से इंपोर्ट कर लेनी है। ठीक है, आपने इसको कंडेम्प्ट करा एंड कंडेम्प्ट करके टाइमलाइन पे कुछ इस तरीके से पुट आउट कर दिया। तो this is how it just put on the timeline. हम लेंगे यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट एंड सबमिट कराएंगे अपने एम एस वर्ड की फाइल के अंदर टास्क नंबर टू में। तो ये तो दो बिल्कुल बेसिक स्टेप थे आपके पास। अब आपने यहाँ पर ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ देखनी है।
आपकी exercise से रिलेटेड। मैं आपको एक बात बताती हूँ कि मैंने जब ये video editing की exercise देखी थी तो मैंने सोचा कि मैं इसका ट्यूटोरियल जो हूँ वो संडे के दिन कंपाइल आउट करूँगी। संडे के दिन तक मैं वेट करूँगी और मैं देखूँगी कि कितने मेरे कंपटीटर जो हैं वो इस video editing की exercise फ़ाइल के सॉल्यूशंस को अपलोड करते हैं। मैंने देखा कि दो तीन लोगों ने इसके सॉल्यूशन जो है वो अपलोड आउट किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बिल्कुल गलत सोल्यूशन अपलोड आउट किए हैं। तो आप जब भी किसी वीडियो को चेकआउट कर रहे हो एटलीस्ट मैच करो कि जो आपको सोल्यूशन प्रोवाइड आउट कर रहा है, क्या उसने खुद से चीज़ों को समझा है, उसने खुद से चीज़ों को देखा है कि उसने क्या करना है क्या नहीं करना, उसके बाद उसने परफॉर्मेंस दी है तो वो एक्यूरेट है या नहीं एक्यूरेट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बिल्कुल गलत ट्यूटोरियल दिया है। तो अगर आपने किसी भी वीडियो को फॉलो अप किया है तो काइंडली अपनी exercise को ठीक कर लीजिए, ठीक कर कर जो है वो इस तरीके से सबमिट कराइए जैसे मैं आपको बताने वाली हूँ। उन्होंने क्या गलती की है ये भी मैं आपको बताती हूँ। इस exercise के अंदर तीसरे टास्क के दो पार्ट हैं। पहला पार्ट है apply the desaturation effect to overall the video. आपने क्या करना है कि ओवरऑल वीडियो जो कि इस वक्त आपको कलर में नजर आ रही है, इस वीडियो के ऊपर डीसैचुरेशन इफेक्ट लगाना है, यानी कि ये पूरी की पूरी वीडियो क्या होनी चाहिए हमारे पास, ब्लैक एंड वाइट होनी चाहिए। ये इसका सबसे पहला पार्ट है आपके तीसरे टास्क का जो आपने कंप्लीट करना है। फिर यहाँ पे देखो कॉमा लगा है, कॉमा जब लगता है तो उसका मतलब होता है कि इसके बाद आपने दूसरे पार्ट को कंटेम्प्ट करना है। तो दूसरा पार्ट क्या है कि आपने मास्किंग करनी है और प्रिवेंट करना है नेचुरल कलर आपके फेस का। तो यहाँ पर दो पार्ट हैं इस टास्क के, एक तो पूरी वीडियो को डीसैचुरेट कर दीजिए, यानी कि ये कलर में है तो इसको कंप्लीटली ब्लैक एंड वाइट कर दीजिए। दूसरा क्या है यहाँ पर आपके पास पार्ट कि आपने जो इसका फेस है वो कलर रहने देना है। तो उसके लिए आपने सबसे पहला काम क्या करना है, इफेक्ट में जाओगे, इफेक्ट में जाने के बाद आप यहाँ पर कलर को सर्च कीजिए। आप जैसे यहाँ पे कलर को सर्च करोगे आपको कलर पास का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो इस कलर पास का जो इफेक्ट है इसको ग्रैब कीजिए एंड ग्रैब कर कर अपने टाइमलाइन पे जो आपके वीडियो है उस पर पेज जो है वो पुट आउट कर दीजिए। आप जैसे इस पर पुट आउट कर दोगे यू कैन ईजिली सी कि आपकी जो वीडियो है वो डीसैचुरेटेड हो गई है। तो this is the first and the main step जो कि किसी ने भी नहीं किया अपने ट्यूटोरियल्स देते हुए और गलत जो है वो यहाँ पर ट्यूटोरियल को प्रोवाइड कर दिया। तो इसको आपने सबसे पहले जो है वो यहाँ पर प्रिवेंट करना है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे करेंगे मास्किंग, जिसके लिए हम इस फेस को ग्रैब्ड आउट करेंगे। तो मैं यहाँ से इसको 50% पे कंडेम्प्ट करती हूँ और इसे हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि यहाँ पर अच्छा जी, तो मुझे इसको करना चाहिए 25% पे। 25% पे भी ये इतना जूम आउट नहीं हो रहा, तो अप्रॉक्सीमेटली मैं इस तरीके से यहाँ पर आ, इसको 50% पे सेट आउट कर लूँगी मास्किंग करने के लिए। अब मुझे मास्किंग करनी है, मास्किंग करते हुए मुझे क्या करना है, इसके फेस को कलर करना है। तो देखो कलर पास के नीचे आपको यहाँ पर एलिप्स मिल जाएगा, आप चाहो तो स्क्वायर या पॉलीगॉन मिल जाएगा ना। अगर आप पेन टूल यूज़ करना चाहो तो you can easily use the pen tool. तो पेन टूल में क्या होता है कि आपके पास शेप थोड़ी सी कंपाइल हो जाती है, तो अगर हम पेन टूल का यूज़ करें तो मैं एक कॉर्नर से शुरू करूँ एंड then मैं इस तरीके से आपने जो ना बिल्कुल इसके फेस के साथ साथ में इस तरीके से पेन टूल को लेके चलना है ताकि यहाँ पर हमारे पास जो है वो आ, क्या हो हमारे पास यहाँ पर, अच्छा ये नहीं यहाँ पर और थोड़ा सा जूम नहीं जाता। अब देखो मैं इसको कंटेम्प्ट करूँगी ना तो ये यहाँ से हो जाएगा मेरे पास कंटेम्प्ट में। तो मुझे जो है बेसिकली क्या करना है, यहाँ पर इसके फेस को जो है वो कम्प्लीटली पेन टूल के हेल्प से ट्रेस करना पड़ेगा। अगर आप पेन टूल के हेल्प से नहीं चाहते तो आपने क्या करना है, आप यहाँ पर आसानी से जो है वो यूज़ कर सकते हो आपके पॉलीगॉन्स को या फिर आपके सर्कल को। तो मैं लेकिन यहाँ पर कंडेम्पली इसको इस तरीके से ही प्लीज़ कंडेम्प्ट आउट करूँगी ताकि ये मेरे पास यहाँ पे सिलेक्शन में आ जाए। अब मैं इस वक्त क्या करूँगी, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लूँगी एंड आप कहेंगे कि डीसैचुरेशन कलर जो है वो फेस का हो गया, हमारे पास जो वीडियो थी उसका डीसैचुरेट कलर कंटेम्प्ट नहीं हुआ है। तो हमने यहाँ पर अब इसको कंट्रोल we कर देना है इस तरीके से एंड यहाँ पर आपको दिख जाएगा इन्वर्ट का ऑप्शन। तो आप इन्वर्ट का ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके पास यहाँ पर इस तरीके से इसका फेस जो है वो कंटेम्प्ट होना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर लेंगे इसका स्क्रीनशॉट एंड इसको सबमिट कराएंगे एम एस वर्ड की फाइल के अंदर। तो बेसिकली आपको इस तरीके से जो है वो अपनी डीसैचुरेशन प्रोसेस के अंदर इसको कंडेम्प्ट करना था। बगैर डीसैचुरेशन के अगर वीडियो देना शुरू कर दोगे तो आधा टास्क तो आपने किया ही नहीं, मास्किंग आपने की ही नहीं। आपका जो मेन थिंग था वो यही था कि भैया आपने इसको डीसैचुरेट करना है। अब आखिरी टास्क ये कहते हैं कि आपने एक डायनामिक एनिमेशन क्रिएट करनी है जो कि एक्यूरेट फॉलो करती हो पर्सन के फेस को। तो अब हम उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखो मास्क के साथ आपको ट्रैकिंग का ऑप्शन दिख रहा है, ट्रैकिंग सिलेक्टेड मास्क फॉरवर्ड। आपने मेक श्योर करना है कि आपका जो यहाँ पर कर्सर हो वो start of the video and then आपने यहाँ से ये जो ट्रैक सिलेक्शन मार्क्स फॉरवर्ड का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है ताकि इसकी प्रोग्रेस को ट्रैक करता रहे। तो इस प्रोसेस के ऊपर हम स्क्रीनशॉट लेते रहेंगे, इसके स्टार्टअप में, इसके मिड पॉइंट में एंड इसके एंड में। मीनवाइल आपने जो है वो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि आपका video editing, animation and vlogging का एक्सपीरियंस किस तरीके का रहा है। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया अब तक तो जल्दी से लाइक कर दो और मुझे ये भी बताओ कमेंट सेक्शन में कि अगले batch के अंदर आपका कौन से कोर्सेज करने का यहाँ पर इरादा है कि हम इस टाइप के कोर्सेज को जो है वो अगले batch के अंदर कंडक्ट आउट करेंगे, ताकि मुझे आइडिया हो कि हाँ आप video editing को कहाँ तक कंपाइल्ड आउट करना चाहते हो। जो बच्चे video editing करते हैं उनको यहाँ पे ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी सीखनी चाहिए, time to time screenshots add करते रहिएगा, वो भी उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होती है। आप video editing की सर्विसेज फाइवर वगैरह के ऊपर अपवर्क पे दे सकते हो, अपने लोकल क्लाइंट्स को भी video editing की सर्विसेज प्रोवाइड आउट कर सकते हो। तो काफ़ी सारी जो है आपके पास बेनिफिट होते हैं एज अ वीडियो एडिटर इसको कंपाइल करने के लिए। video editing के अलावा कोई भी और कोर्स कर रहे हैं तो उसकी exercise के सॉल्यूशंस भी अपलोड आउट किए हैं, सो मेक श्योर करो कि आप उसे भी लास्ट में मेरे चैनल से चेकआउट कर लीजिए। ऑलमोस्ट प्रोसेस हो गया, फाइनल लुकअप देखेंगे, आपको exercise फाइल सबमिट करके दिखाऊंगी साथ ही साथ, और आपको अगले वीडियो के अंदर इस exercise फाइल के भी मार्क्स मैं बताऊंगी कि कितने आए हैं। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारा प्रोसेस डन हो गया है। अब हम इसको फिट टू द स्क्रीन करेंगे एंड मैं आपको यहाँ पे फाइनल जो है वो रिजल्ट दिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम इसको फिट कर लेते हैं। फिट करने के बाद हम जो है वो स्टार्ट ऑफ द कैनवस आते हैं ना, स्टार्ट ऑफ द कैनवस पे आने के बाद I just literally play it, तो यू कैन इजीली सी के यहाँ पर किस तरीके से जो है वो मेरे पास कंडक्शन हो रही है। तो आप इस तरीके से जो है वो अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। यहाँ पर भी अगर आप एक स्क्रीनशॉट लेना चाहो ताकि आप अपने जो आपका इंस्ट्रक्टर है उसको दिखा दो, तो आप इसको भी यहाँ पर दिखा सकते हो अपने इंस्ट्रक्टर को आसानी से। कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर एंड में जाकर जो है वो आपकी कंपाइलेशन थोड़ी सी कंपाइल्ड हो गई है, अगर ये स्टार्टिंग में भी बिल्कुल ठीक है तो देन भी आपके पास जो है वो आ, सब चीज़ें ठीक रहती हैं, क्योंकि अब उसका फेस उसी तरीके से रोटेट कर रहा है तो उसको जो है बहुत ज़्यादा डीपली फिक्स करना पड़ेगा, क्योंकि इतना जूम नहीं जा रहा था तो इसलिए हमने उसको इतना जूम नहीं फिक्स किया, लेकिन हमारा जो काम है वो ऑब्वियसली यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। तो इस तरीके से आपने सारे स्क्रीनशॉट लेने, अपनी जो आपकी फाइल होगी उसको आपने यहाँ पर सेव करना है। सेव कर कर अब आपने इसको सबमिट करवाना है। तो ये थी हमारी काफ़ी अच्छी सी video editing animation and vlogging की हैंड ऑन exercise 3। मैं उम्मीद करती हूँ exercise आपको पसंद आई होगी। अगेन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब कर दो। video editing animation and vlogging से related all quizzes and exercise के सॉल्यूशंस मेरे चैनल पर अपलोड है, तो मेक श्योर कीजिए कि उसे चेक करना बिल्कुल मत भूलिए। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आपसे मुलाकात करूंगी अगले वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत।